वाल 2 कब होर यह रिलीज, रितिक रोसन और NTR इस्टैरियर वाल 2 थीएटर में पधारेंगे इन दिन वाल 2 की रिलीज डेट को लेकर काफी स्ट बुगाट चल रही है चलिए जानते हैं कि इस पर्टिकुलर डेट को रितिक रोसन और NTR इस्टेरियर भिड़वाने की प्लानिंग चल रहे है दरसल वाल 2 को फिल्म मेकर आदेतिय चोपड़ा एक स्टेप उपर लेकर जाना चाहते हैं वाल 2 को साउथ इंडिया में पहुचाने के लिए जूनियर NTR को कास्ट किया गया है ताकि रितिक रोसन और NTR में काफी मारधाड हो जिसे दिखे लिए फैंस में खलवली मची रहे ऐसे में रेपोर्ट के मुताबित प्लानिंग ये है कि वाल 2 को 2025 में 26 जनवरी के आसपास रिलीस किया जाए आदेतिय चोपड़ा चाहते हैं कि वो रितिक रोसन की वाल 2 25 जनवरी 2025 को रिलीस करें क्योंकि इस दिन जो भी फिल्म उन्होंने रिलीस किया है तावर्टोड पैसी की कमाई हुई है हाला कि कहा ये भी जा रहा है कि फिल्म की सुटिंग स्टैडवल को देखकर रिलीस डेट को आगे खिस्टाया जा सकता है मगर फिलाल फिल्म में करड़ 25 जनवरी 2025 परिटिके हुए है और वैसे भी फिल्म रिलीस की डेट 2025 है ऐसे में आयान मुखर जी को आदित्य चोपड़ा वाल 2 के डिरेक्शन के लिए चुना है वो उनके वीजन और फिल्म मेंकिंग स्टायल से एंप्रेस हैं आयान मुखर जी वाल 2 के स्क्रिप्ट और प्रिप्रोडक्शन पर काम करना सुरू भी कर दिया है बताया ये भी जा रहा है कि फिल्म की स्क्रिप्टिंग पूरी हो चुकी है कुछ वक्त पहले खबर ये भी आई थी वाल 2 की कहानी पूरी कर ली गई है कहानी को इस हिसाब से लिखा गया है कि YRF के सभी फिल्मों से कनेक्शन जुड़ जाए और तो और फिल्म के प्रिप्रोजेक्शन पर काम चल रहा है सारे काम को निप्टा लेने के बाद वाल 2 को इस साल के एंड तक फ्लोर पे लाया जा सकता है आपके जानकारी के लिए बता दे वाल 2 मेरिती ग्रोशन, NTR जुनियर और क्यारा एडवानी जैसे एक्ट्रेस काम कर रहे हैं फिर वाल 2 मेरिती ग्रोशन और NTR जुनियर को एक दूसरे से बिढ़वाया जाएगा ये एक एक एक्ट्रेस एडवेंचर होगा कुल मिला कर वाल 2 एक अच्छा खासा टाइमिंग दिया जाएगा सुटिंग के लिए इसको साल 2025 में रिलीस किया जा सकता है हाला कि इस रिलीस डेट को लेकर फिल्म मेकर्स ने अभी कोई बड़ा एहलान नहीं किया है खेर आप बताएए वाल 2 मेरिती ग्रोशन और जुनियर NTR को एक्ट्रेस करके देख कर आप कितने एक्साइटेड है